हेलो स्टुडेंट्स वेल्कम टू माई न्यू शो ई-लर्निंग कॉमर्शन मैनेजमेंट विट डॉक्टर दिनेज वक्ताय। मेरे यूटुब चैनल का नाम आ गया है आपके सामने डॉक्तर दिनेज वक्ताय। तो जैसा कि आप जानते हैं अकाउंटिंग फॉर इन्वेस्मेंट ये एक नया टॉपिक हमने सीखना शुरू किया है। इसके पहले दो वीडियो आ चुके हैं आज का ये तीसरा वीडियो प्रॉब्लम नंबर तीन जिसमें हम जानेंगे। यदि आपके पहले दो वीडियो देखना बागी रह चुके हैं तो आप इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो भी देख सकते हैं। उसकी लिंक आपको मिल जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं प्रॉब्लम नंबर तीन। अपको क्या करना है। आपको पूछा गया है लेजर अकाउंट पूछा गया है यहां पर 8% गवर्मेंट सेक्रिटीज का आपने अकाउंट के कॉलम बना के रख दिया है। आप मेरे साथ रजिस्टर पेन पेंसिल का यूज करते हुए कॉलम बना कर यह प्रॉब्लम सॉल्व कीजिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो चलिए सुदर्शन लिमिटेड हेल्ड ऑन 1st January 2019 रुपीज 1 लाग एक लाग की उनके पास गवर्मेंट सेक्रिटीज है जिसका रेट आप इंट्रेस्ट दिया गया है एट परसेंट ओके एट कॉस्ट आप रुपीज 95,000 थ्री मन्स इंट्रेस्ट हैड अक्रूड अन सक्टेबर एवरी एर दिया गया है पहले लाइन में दो बार इंट्रेस्ट मिलता है 30 मार्च को मिला था उसके बाद January फर्वरी 30 September को मिला था उसके बाद October, November, December इन तीन महनों का आपको इंट्रेस्ट मिलना बाक्य है और उपर वो भी दिया गया है अक्रूड है तीन महने का इस तरह से दो purchase की इंट्री दिये दो sale की इंट्री दिये और साथ में नीचे कुछ दो लाइन में बताया जा रहा है कि the securities has nominal value of Rs.100 each एक security की nominal value Rs.100 है और closing valuation to be as per AS3 accounting standard 13 के हिसाफ से closing balance निकालना है जो कि cost और market price whichever is less इस तरह से दिया गया है accounting standard 13 में फिर यहाँ पर आपको market price जानना जुरुवी हो जाता है और वो भी problem के अंत में दी गई है देखिए write up government securities account closing it on 31st December 2019 on which date market value of the security was Rs.96 securities की value भी दी गई है आपको 96 ओके तो इस तरह से हम working note का calculation करेंगे आपने मेरे पीछे के problems में भी देख लिया होगा कि यह कुछ मेरा नया format दिख रहा है columnar form में आपको पसंद आया है तो आप यह use कर सकते हैं कहीं books में आपको देखने को मिलेगा कहीं नहीं मिलेगा अलग-अलग तरह के format होते हैं यह थोड़ा सा simple easy understandable format है चलिए 1st January 2019 हमने यहाँ पर mention कर दिया है हम opening block stock लेंगे opening balance लेंगे two balance BD brought down ओके वन लेग रुपीज face value दी गई है interest accrued है उसके हम separately entry करेंगे cost price उपर आपको दी गई है 95,000 रुपीज अब accrued interest की भी entry कर लीजिए फिर से वही date आएगी two accrued interest interest आपको निकालना है तीन मैने का accrued interest है first two lines में आपको बताया गया है एक January 2019 की आप face value लिखेंगे एक लाख रुप है उस पर कितने मैने का three months का yearly interest निकाल लीजिए एक लाख यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा था उसका font थोड़ा सा छोटा कर लिया है मैंने अब दिखाई दे रहा है अब एक लाख रुपीज पर आप मेरे पास excel है आपके calculator का यूज करके percentage निकाल लीजिए 1 lakh into 8% into 8 divided by 100 इस तरह से तो 8000 रुपे आगे 8000 को आपको divided by 12 करना है multiply by 3 करना है क्योंकि 3 मैने का interest आपको जानना है actual interest ओके एंट्रेस्ट याने क्या होता है actual interest yearly interest हम अलग से पहले निकाल लेते थाकि actual interest आपको जो calculate करना है वो आप easily calculate कर सके 2000 की entry आ गई है यहाँ पर देखिए अब उसके बाद आपको यह एक चीज ध्यान रखनी कि 31 मार्ज को आपको interest की entry करनी है उसके बाद में 30 सप्टेबर को भी करनी है यह दो entry है उसके बाद 2 purchase और 2 sale की भी entry दी गई है देखिए 31 मही की entry यहाँ पर आ रही है और उसके बाद म यह 30 सप्टेबर की 30 नोहेंबर की entry आएगी लेकिन बीच में दो interest की entry आ जाती है और यहाँ पर 31 मार्ज पहले आ रही है और बीच में कोई भी purchase और sale की entry नहीं है एक जनेवरी के बाद देखिए फरवरी की कोई entry नहीं है मार्ज की भी कोई नहीं है डारेक्ट 31 मार्ज की interest की entry आ रही है वो आपको करनी है by bank into bracket interest आपको 6 मेने का interest निकालना है कितनी face value हुए है उसकी वही एक लाग रुपे face value है ओके उसकी date मेंशन कर दीजिए आप एक लाग रुपे उसकी face value है 6 months का आपको interest निकालना है एक लाग रुपे की face value पर 8% आपका government securities का interest है देखिए इस तरह से 8000 फिर से वो ही आ गया 8000 divided by 12 multiply by 6 इस तरह से 4000 रुपीज का आपका जो interest है वो आपको credit हो गया है आपको मिल गया है आपके account में जमा हो गया है अब purchase की entry आती 31 मही की हमने sequence लगा कर रख लिए पहली purchase की entry करेंगी यह वाली हम उसके बाद में this one okay and next this and last में यह entry करेंगे बीच में एक interest की भी entry आएगी तो 31 मही की date wise हमने थोड़ा सा mind में setup कर लिया है किस तरह से entries होगी to bank to bank में आपने purchase की 40,000 की अब इसकी आपको cost price निकालना है और cost price निकालने के समय आपको कम interest है यह x interest है यह चीजे ध्यान रखनी है उसका भी क्या होता है वो भी आपको पता देता हूं देखिए cost price की working के लिए हम यहाँ पर बाजू में आ गए यहाँ पर हमने face value रूपीज रेट है अब आजेए 40,000 x 96 divided by 100 तो 96 divided by 100 यह हमारी cost price आ गई हम cost price यहाँ पर mention नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह कम interest कम interest की case में आपको पहले interest निकाल लेना है और वो interest आपकी cost price में से भी आपको minus करना है ओके तो कम interest की case में या सारे cases में हम interest यहाँ पर निकालते हैं यह interest निकाल लेंगे 40,000 रुबे कितने months का interest निकालना है आपको आपको पीछे गिनना है मही का पूरा महना लेना है आपको देखिए 31 तारीक है इसल 2 months का जो भी interest है वो आपको वहाँ पर extra debit करना है क्योंकि आपको जब भी मिलेगा interest 6 months का मिलने वाला है तो 2 months का interest हम पीछे की date का interest calculate करते है और वहाँ पर debit में कम interest है इसलिए वो mention कर देते हैं X interest हो तो भी mention करते हैं कम interest में वो cost price में से minus होगा 40,000 into 8 divided by 100 ओके 32,000 आ गया है यहाँ पर 3,200 रुपे आ गया है उसको आप divided by 12 करेंगे multiply by 2 होगा तो इसको round up कर लीजिए 533 तो 533 आपका interest आ गया है यहाँ पर आपको क्या करना है 38,400 जो आपनी अभी cost price निकाली यहाँ पर यह cost price आपको दिखाई दे रही है इसमें से आपने 533 रुपे माइनस करने है अब जो भी cost price actual है आपकी यहाँ पर mention कर दीजिए क्योंकि यह actual cost price है वो तो हमने temporary निकाल के रखी थी 96 के rate के हिसाब से बट वो कम interest होने के वज़े से cost price effect होती है उसके बाद आ जाएगे आपकी second interest जो आएगी वो sale की आएगी 31 जुलाई की अभी interest के लिए देरी है interest 30 September को मिलेगा लेकिन उसके पहले आपका sale हो जाएगा sale दिया गया है देखिए आपको 30,000 रुपीज का face value mention कर दीजिए 30,000 अब उसकी cost price निकालने के लिए फिर से यहाँ आजाईए 31 जुलाई 19 और उसकी cost price निकाल लीजिए 30,000 rate आपको यहाँ पर दिखाई देगा देखिए 94 रुपीज का rate दिया गया है और यह x interest है इसलिए आ 94 divided by 100 यह आपका cost आगया 28,200 आपको पूरी cost price यहाँ पर mention करनी है क्यों mention करनी है क्योंकि x interest है इसमें से interest की रकम आपको minus करने की जरूरत नहीं है लेकिन interest आपको निकालना है आपको कितने मैने का interest मिलेगा देखिए यहाँ पर दिखाई दे रहा है 31 March को मिला था उसके बाद आपको interest नहीं मिला तो आपको इस amount पर 31 July तक interest मिलना चाहिए याने April, May, June, July 4 महिने का interest यहाँ पर आप mention कर दीजिए 31 July 19 30,000 रुपे की रकम 4 months का interest आपको मिलना चाहिए तो 30,000 into 8% divided by 100 2400 रुपे आगया divided by 12 multiply by 4 4 महिने का interest आपको निकालना है 12 से हम divide करेंगे उसको अब यह interest, x interest है इसलिए minus करने की जोरत नहीं सिर्फ आपको यह interest के column में mention करना है आपको cost price के साथ-साथ इसका interest भी मिल गया है क्योंकि आपने investment sold out कर दी है ओके इसके बाद जो entry आएगी वो एक October की है लेकिन उससे पहले एक entry यहाँ पर आपको interest received की कर पर मिलेगा आप calculate कर लीजिए प्लस और minus कर लीजिए debit column में से debit की total देखिए एक लाग 40,000 आ रही है यहाँ आपको दिखाई दे रही है देखिए एक लाग 40,000 और credit की total 30,000 minus कर दीजिए तो एक लाग 10,000 पर 10,000 आपके पास closing balance है उस पर आपको interest मिलना चाहिए 6 months का interest मिलेग तो एक लाग 10,000 मेंने यहाँ mention कर दिया इंटू 8% साल भर का interest आजाएगा 8% yearly interest हमने निकाल लिया 8,800 8,800 की जो रकम है divided by 12 करेंगे इंटू 6 करेंगे तो यह 6 मेने का interest आपको 6 मेने का चाहिए था 4,400 रुपीज ओके इस तरह से अब एक purchase की entry आ रही है purchase की entry पहले कर है purchase की second entry हमारी वाकी है यह वाली ओके इसमें आपको जो दिया गया है एक इंट्रेस्ट है एक एक अक्टोबर 19 ओके एक 10-19 की तारिक लेली मैंने to bank और 5,000 की आपने investment पर्चेस किये हैं तो आजहिए यहाँ पर एक अक्टोबर 19 5,000 और उसका rate आप यहाँ देख सकते दिया तो 5,000 into 99 divided by 100 है तो यह 4,950 आपके cost price आती है आप direct यहाँ पर लिख सकते हैं क्यों लिख सकते हैं क्योंकि यह x interest है कम interest है तो हम रुख जाएंगे लिखेंगे नहीं बाद interest पहले लिखेंगे फिर interest minus करेंगे और फिर जो रकम आएगी वो लिखेंगे अब interest calculate कर दीजिए और interest calculate करने की ज़रूत ही नहीं है क्योंकि अभी मिला था 30 September को interest और उसके बाद में 1 October को आपने फिर से खरेंगे कर लिया तो एक दिन का interest तो मिलता नहीं है याने कोई date में कोई change नहीं है सिर्व यहां पर 30 September के बाद की अगली date आ रही है एक October तो कोई interest नहीं आएगा interest के column में 0 कर दीजिए calculation भी करने की ज़रूत नहीं एक महिने का भी नहीं 15 दिन का कोई interest नहीं आ रहा है ओके लास्ट वाली हमारी sell के entry बाकी रह जाती है यहां पर यह वाली तो यह entry कर लिजिए 30, 11, 19 की और वो entry होगी by bank कितने अजार 20,000 ओके तो 20,000 की cost price निकाल लिजिए और एक चीज़ ध्यान में रखिए यह फिर से कम interest है 30, 11, 19, 20,000 और उसका rate दिया गया है यहां पर आप देख सकते हैं 96 ओके आज़ेगे यहां पर 96 mention कर दीजिए ताकि cost price निकालने में हमको आसानी हो 20,000 into 96 divided by 100 cost price आ गई लिखना नहीं है हमको क्योंकि कम interest है देखिए यहां पर आप कम interest है ओके तो अब आज़ेगे आप यहां पर पहले interest निकाल लीजिए 30, 11, 19 का interest निकालेंगे आप 20,000 रुपे पर कितने months का interest कब मिला था यहां जेक कर लीजिए आप 30 September को मिला था उसके बाद October और November दो महिने ओके November का पूरा महिना क्योंकि 30, 11 की date दी गई है 2 months का आपको interest calculate करना है तो पहले 20,000 पर हम क्या करेंगे 8% से साल भर का 20,000 multiply by 8 divided by 100 16,000 रुपे आ गए 16,000 रुपे is divided by 12 multiply by 2 क्योंकि 2 महिने का interest आपको जानना है कुछ तो भी round up में आ रहा है आप उसको round up कर लीजिए 267 ओके 266.70 आया था उसको हमने 267 से round up कर लिया next 10 में उसको next 1 में आप उसको round up कर लीजिए 267 आ गया आपके cost price यहां दी गई है 19,200-267 आपको minus करना है जो भी cost price आईए आप यहां पर mention कर सकते हैं किस तरह से आई वो आपको पता है उसमें से आपने interest minus कर दिया है मुझे लगता है यहां पर students problem हमारा solve हो गया है सिर्फ हमको क्या करना है closing stock निकलना है accrued interest निकलना है और last की profit and loss की interest करनी है तो चलिए closing stock accrued interest की entry कर लेते हैं 31,12,19 by accrued interest ओके last वाली एक entry कर लीजिए कितने months का interest आपको मिलना चाहिए यहां पर निकाल लीजिए 31,12,19 आपको कितने रूपीज पर interest मिलेगा देखिए आपके आपके बाद debit side में 1,45,000 है और credit side में 50,000 है 1,45,000 की आपने securities total purchase की उसमें से 50,000 की बेज दी 1,45,000 में से 50,000 गए तो यहां पर आपके आते है 95,000 और 3 महने का interest मिलेगा क्योंकि आकरूड में आपको 3 मेने का मिलता है और जब भी happy early interest मिलता है वो 6 मेने का मिलता है क्योंकि last में कम मिलाता है यहां देखिए 30 September उसके बाद October, November, December और December का पूरा महना लेगे क्योंकि 31 तारीक है तीन मेने का interest निकाल लीजिए 95,000 पर पहले साल भरका निकाल लिए 95 multiply by 8 divided by 100, 8% ओके 9,600 आ गया divided by 12 multiply by 3 तो 3 मंस का interest हमारा आ गया 1900 रुपए इस तरह से ओके तीन मेने का interest हमने निकाल लिया है अब आप क्या करेंगे closing balance निकालेंगे लेकिन closing balance एस पर accounting standard क्या दिया गया है देखिए 13 दिया गया है account AS 13 क्या कहता है कि cost और market price whichever is less तो जैसा आपको पता है आपके पास face value 95,000 की बाकी है देखिए दोनों side के column match हो गए आपके 1,45,000 इस side भी 1,45,000 मेरे पास excellent direct total automatic change हो रही है आप total करते रहे हैं साथ में अपनी अपनी 1,45,000 आ गया है यहाँ तो 95,000 की हमारे पास closing stock है यहाँ पर क्या करेंगे हम closing balance निकालेंगे और यहाँ पर क्या करेंगे market value भी निकाल लेंगे तो जो कम है वो हम वहाँ पर mention करेंगे अब देखिए 95,000 है 95,000 इन्टू क्या दिया गया है आपको इन्टू क्या दिया गया है 95,000 market value पढ़िए आप last line में रूपीज 96 divided by 100 आपके market value आ गई है यहाँ पर 91,200 रुपए अब आपकी cost price वाली value भी आपको निकाल लेंगे है तब जाकर आप समझ पाएंगे कि कौन सी value आपको लेंगे है देखिए आपको 95,000 पर आना है cost price पर closing balance निकालते समय हमें FIFO method का use करना पड़ता है FIFO method में से FIFO method यानि उसका एक separate video भी आप देख सकते है मेरे YouTube channel पर और FIFO method आपको पता है ओके costing में भी हमारा यह concept हुआ है FIFO method में क्या होता है जो last में investment हमारी पास बची है हम reverse गिनते जाएंगे और जहां पर 95,000 हो जाएंगे हम वहाँ पर रुख जाएंगे अब यहां आएगी face value 5000 ओके यह 5000 तो पूरा लेना पड़ेगा क्योंकि हमको 95,000 तक पहुच रहा है इसको आप 100% यहां पर mention कर दीजिए ओके इसको आप 100% mention कर दीजिए इसका जो भी ratio आएगा उके उसके बाद देखिए यहां पर 40,000 भी आपको लेना ही है उसकी हम क्या कर रहा है cost price ले रहा है देखिए यह cost price यहां पर mention कर रहा है यह मेरा columnar format बनाता हू देख लेते हैं यहां पर तो एक लाख और उसकी cost value कितनी आगे 95,000 तो हमको कहा तक जाना है देखिए यह तो पूरा लेना पड़ेगा 5000 वाला पूरा ले लिया हमने 40,000 वाला भी पूरा ले लिया मुझे लगता है इसका आधा लेंगे हम एक लाख का क्योंकि हमको 50,000 ही चा आएगा 37,860 भी जैसे के वैसे आएगा और 95,000 का आधा ओके इस तरह से 45,000 तो अब यहां पर cost निकाल लीजिए आप 95,000 और इन तीनों की total कर लीजिए 4,950, 37,860 प्लस 47,500 तो यह total आगई आपका यह balance आगया 90,317 वो क्यों लिया हमने क्योंकि cost price कम है market value हमारी ज्यादा दिकरी है हमको 91,200 तो 91,200 हमको नहीं लेना है interest के column में देखिए अब cost price हमने किस तरह से निकाल लीजिए आपको यहां निकाल कर भी बता दिया आप मैंने तो interest का column close करेंगे interest में हमेशा profit होता है तो interest का column पहले close कर दीजिए 31,12,2,2 P&L account into bracket interest इंट्रेस्ट में profit आ रहा है हमारा आ जाईए 11,360 credit side की total हमें दिखाई दे रही है उसमें से हम debit की जो नीचे total दिखाई दे रही है 2,533 वो minus करेंगे आपका profit आ गया 8,834 रुपे का तो दो column हमारे close हो चुके है अब सिर्व ये आखरी वाला column ही close करना है तो मुझे लगता है इसमें loss है आपको देखिए debit side की total बढ़ी है 1,3,817 और credit की total कम है याने cost में आपको loss हुआ है by P&L तो debit में से आप credit minus करकर जो भी loss है loss credit side में आता है ये भी पता है आपको debit side में हमारा profit आएगा ओके 13817 माइनस 13450 तो ये 300 सदूसित रूपीस का आपका loss आ गया तो इस तरह से हमने ये leisure account यहां पर बनाया है general interest का भी एक video आपको separately मिल जाएगा मेरे ही इसी YouTube चैनल पर आपने पहले दो वीडियो नहीं देखे होंगे तो उसी की उसकी लिंक भी इसी वीडियो की description में आपको मिल जाएंगी आप वो भी वीडियो देखिए अगले दो problem और आने वाले मुझे लगता है एक लास्ट के वीडियो के लिए इस वीडियो में अंतक बने रहे तो यह आ गया हमारा लास्ट वाला वीडियो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपको यह वीडियो पसंद आया मेरी मिथर पसंद आई तो आप इसको like कीजिए चैनल को subscribe कीजिए आपने friends के साथ इसको share कीजिए और इसी तरह से अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए मेरे इस यूट्यूब चैनल को आप कंटिन्यूज देखते रहिए कोई क्यूरी हो तो मेरा email id भी आपको दिया गया है आप मुझे mail कीजिए thank you